नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए ब्लॉग में। तो दोस्तों कैसा हो? उम्मीद को तो सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों मेरे तो हालत फ़िलहाल ठीक ठाक है, ना तो सही है ना तो बहुत ज़्यादा गलत है। तो दोस्तों यहाँ पे छोटू का जो तबीयत थोड़ा ख़राब था ना, वो और ज़्यादा बिगड़ चुका है। अब समझ में नहीं आता क्या करूँ क्या नहीं करूँ। अभी अभी हॉस्पिटल से आई हूँ, लेकिन उसे आज ही लेकर जाना चाहिए था, लेकिन नहीं जा पाऊँगी क्योंकि घर में एक तो काम है और फिर मेरा भी तबीयत ठीक नहीं है और आसपास में आप सभी को पता है ना तो कोई साधन है मेरी यहाँ पे। जाना पड़ता है बहुत दूर तक, समझ नहीं आता क्या करूँ क्या नहीं करूँ और इन सबको दवाई देना है। और ये दवाई है ना हॉस्पिटल से आई थी ना तो तभी मतलब दिया था उन लोगों ने, यानी डॉक्टर ने, तो वही दवाई है। तो सोनू का तो चलेगा लंबे समय तक, मेरे को भी दवाई दी है। सच कहूँ ना तो मुझे दवाई लेने का मन भी नहीं करता और ऊपर से भूल भी जाती हूँ, टाइम भी नहीं मिल पाता है। यहाँ पे हॉस्पिटल का ही जो है कुछ कुछ सामान है जो बैग से निकल रही हूँ। एक दिन में तो ये सारा काम होगा नहीं, आप सभी को पता है, खास करके छोटू का तबीयत ठीक नहीं है ना, तो उसकी वजह से थोड़ा परेशानी है। अभी तो आप सबको ये खेलता हुआ नज़र आ रहा है और एक्टिव है, लेकिन ये खेलते खेलते इतने बुरी तरह से रोने लग जाता है ना कि मुझे उठना तो दूर की बात, हिलने भी नहीं देता है। तो इसकी वजह से थोड़ा सा काम और लेट हो जाता है। और कई बार तो ऐसा होता है कि वो गोदी में सोने के लिए बहुत ही मतलब कोशिश कर रहा है, उससे है ना फोड़ा हुआ है बहुत बड़ा वाला, और एक तो उसके आँखों में ना एक पिंपल्स हो गया है, तो उसके लिए दवाई तो लाई हूँ, लेकिन जो फोड़ा हुआ है ना उसका पता नहीं कैसे क्या करूँ, तो उसी की वजह से मुझे जाना होगा डॉक्टर के पास में। बाकी इस टाइम जाने का कोई ज़रूरत नहीं था, फोड़ा है शायद उसका चटके वगैरह चलते होंगे, यानी बहुत ज़्यादा पेन होता है ना, तो वही वाले हालत होगा तो हुआ होता होगा। बच्चा है बोल तो नहीं पाता है। तो यहाँ पे थैले के अंदर कुछ भी थैला या जो भी कपड़े वगैरह थे ना वो सब निकाल के खाली कर रही हूँ, किस में कौन सा है, क्योंकि जिस दिन आई थी उस दिन तो वैसे नहीं हो पाया है, दूसरे दिन वैसे नहीं हो पाता है। तो इसी तरह से है ना काम धीरे धीरे करने से होगा, और तब तक बच्चे अगर सही रहे तो काम हो जाता है। और छोटू को मैंने पैरासीटामोल दे दिया, बाकी कुछ कुछ दवाई है। और सोनू को है ना पंप देना पड़ रहा है, तो ये सबसे बड़ा समस्या है, उसको याद से मुझे दो टाइम देना पड़ता है। अगर कभी भूल जाऊं तो उसे कोई तकलीफ़ हो जाए या कुछ हो जाए, समझ में नहीं आता भगवान मतलब क्या लिख रखा है क्या नहीं। तो उसे अब दूंगी पंप। तो बोला है मुझे कि ये ना पंप को आप ऐसी स्प्रिट वाली जो होता है ना पानी उसके नीचे रख देना, लेकिन हमारे यहाँ पे तो फ्लोराइड वाला पानी है, समझ में नहीं आता कैसे क्या करूँ। और पीने का पानी आता है, अगर मैं उसमें डालूँगी तो फिर उसमें बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होगा, और दोनों टाइम फिर इस तरह से कराना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। वो कहते हैं ना जो इंसान मुसीबत में है उसे और भी ज़्यादा मुसीबत में डाल देते हैं भगवान, कहे क्या कहूँ कुछ समझ में नहीं आता। तो बाबू को इस तरह से पंप देना पड़ रहा है, जो कि सबसे ज़्यादा कठिनाई का काम है। बच्चा है, अगर मैं कभी भूल जाऊँ तो उसे सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, और वो खेलने में अगर लगा हुआ रहता ना तो फिर वो आएगा भी नहीं, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, भगवान ही जाने। इतना करने के बावजूद भी है ना वो आदमी जो है मुझे चैन से जीने नहीं दे रहा है। रोज़ फ़ोन करता है, रोज़ कोई ना कोई धमकियाँ देता है, रोज़ कोई ना कोई गाली गलौज तो कर ही रहा है। रोज़ किसी न किसी को भेज देता है घर पे, रोज़ कैसे न कैसे परेशान करता है। और रही बात कोर्ट कचहरी थाने की तो मैं कुछ कहना नहीं चाहती हूँ ऑन कैमरा। अभी जो लोग पीस रहा है उनको पता है कितनी मदद मिलती है, कितनी नहीं मिलती है, कितना क्या होता है, कितना क्या नहीं होती है। मैं तंग आ चुकी हूँ, मुझे तो किसी से भी कहीं से भी कोई मदद नहीं मिली, ना मिल रही है और नहीं मिलने की उम्मीद है, क्योंकि इंसान जब इन सब चीज़ों में पढ़ते हैं ना तो उनको पता लगता है क्या हकीकत क्या है। मुझे तो अभी तक मिली भी नहीं कोई मदद और मिलेगी भी नहीं शायद, क्योंकि इतने दिन हो चुका है, दो तीन साल हो चुका है, वो बंदा इस तरह से रह रहा है, टॉर्चर कर रहा है मेंटली फिजिकली, जो फाइनेंशियली हो ही रही हूँ, लेकिन कोई मदद नहीं मिली है। कहने को सब कुछ है, बाकी हकीकत में जाओ ना तो फिर कुछ भी नहीं होता। और ख़ास करके बच्चे छोड़ के आप जा भी नहीं पाते हो, ऐसे बीमार बच्चों को छोड़ के आप कोर्ट कचहरी के क्या चक्कर काटोगे। वहाँ पे चक्कर काटना पड़ता है, लोग यहाँ से वहाँ भागते हैं, बहुत कुछ कागज़ वगैरह बनाना पड़ता है, एक दिन में होता नहीं है, बहुत सारी परेशानी होती है। अगर कोई साथ में हो एक इंसान भी तो बच्चों को छोड़ जाओ तो समझ में आता है, लेकिन यहाँ तो बच्चे तक का छोड़ने के लिए कोई रास्ता नहीं है। तो छोटू का आँखों में ना एक ट्यूब दिया है, तो वो ट्यूब उसको लगा दे रही हूँ तो वो लगाने नहीं देता है। बच्चा है, स्वाभाविक सी बात है, आँखों में कौन लगाने देता है। वो ट्यूब देने से अगर इसका आँखें सही हो जाएगा तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर मुझे दूसरे डॉक्टर को दिखाने पड़ेगी। वैसे भी मुझे फोड़े के लिए आज तो नहीं जाऊँगी, लेकिन कल तो है ना उसको लेके जाना ही पड़ेगा कि उसको फोड़ा बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है और उसका मुंह नहीं है, मुंह दिखाई देता ना एक जब फोड़ा वगैरह उठता है तो, लेकिन इसका मुंह नहीं दिखाई दे रहा था, इस वजह से और ज़्यादा टेंशन हो जाती है। तो दोस्तों हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ चुका है, उठने का मन तो नहीं करता है, लेकिन जो माएँ हैं उनको काम तो करनी पड़ती है, जो भी घर पे रहते हैं। और मुझे तो सत्तर कामें हैं जिनको मुझे खुद से निपटाना है। तो आँखों में दवाई डालने के बाद में छोटू को मुझे देना था, ये पेन के लिए जो दवाई आता है ना वो दिए है, क्योंकि उसका जो दर्द है ना शायद वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। सारे रात इस बंदे ने सोया नहीं है, छोटू के बात कर रही हूँ, सारे रात नहीं सोया, सारे रात रोया है, इसलिए हम सभी जल्दी उठ गया। अभी है ना पूरी तरह से सुबह भी नहीं हुआ है, बाहर भी यही हाल है, अंधेरा अंधेरा सा है, लेकिन क्या कर सकते हैं, जब बच्चे उठ जाता है रोता है ना तो फिर उठना पड़ता है। और जैसे लाइट जला दी तो फिर ये एक्टिव हो गया, खेलने लग गया, अब तो ये बिल्कुल ही नहीं सोएगा। और सुबह हो चुका है, अब तो सोने का चांस भी नहीं है, क्योंकि मोटर वगैरह चलाऊंगी ना तो फिर ये किचन वगैरह में घूमता रहेगा, तो वैसे नहीं सोएगा। और ये आधी एक घंटा ही खेलता है, उसके बाद में अपना रोना चालू कर देता है। तो अभी पास में से आप लोग देख लीजिए इसका फेस का क्या हाल है, ये है इसके आँखों का हाल, जिसके दर्द की वजह से ये बहुत ज़्यादा रोता है, कुछ काम नहीं करने देता है। बस अभी अभी मैं पानी भरने के लिए गई थी तो ये रोने लग गया बहुत बुरी तरीके से। तो जितना भी काम होने की सोचा था उतना भी नहीं हो पाएगा, कोई दिक्कत नहीं, बच्चा सही सलामत रहा, मुझे काम की पड़ी भी नहीं है। तो दोस्तों इसकी है ना सिर्फ यही नहीं, आंखों में तो दिख रहा है आप लोगों को, लेकिन है ना इसकी इतनी बुरी फोड़ा उठा है ना जो कि मैं देख दिखा नहीं सकती। वो सीधे तरीके से नहीं सो पाता है, उल्टा होके सोया था कल रात को, और इसी वजह से वो जल्दी उठ गया। और देख सकते हैं उसका आंखें जो है पूरी तरह से बंद हो चुका है, जैसा कि मेरा हुआ था। अगर आप लोगों ने मेरी वीडियो देखे होंगे तो।
तो उसको थोड़ा सा हंसाने की कोशिश कर रही थी। वैसे तो मैं उसको फ़ोन में दिखा नहीं रही थी, लेकिन मैं उसको इसलिए दिखा रही हूँ कि रो मत, रोने से और ज़्यादा बंद हो जाएगा, क्योंकि दर्द की वजह से रोता है ना तो उसकी आँखों में और ज़्यादा तकलीफ़ होती है तो आँखें जितना भी बचा खुचा रहता है पूरा बंद हो जाता है। अब उसका आँखें जो है पूरी तरह से बंद हो चुका है, फिर भी वो हंस रहा है, एक्टिव है, मेरे लिए वही बहुत है। तो फाइनली आठ से नौ बज चुका था, उसके बाद में मैं सोचा क्यों ना है ना थोड़ा उनको नाश्ता वगैरह करा दूँ। तो नाश्ता वगैरह के लिए छोटू ने मुझे टाइम ही नहीं दिया था तो एक एप्पल को काट के दिया था दोनों भाई को। तो सोनू ने तो खाया नहीं, छोटू ने एक पीस खाया है और ऐसे रखी हुई है। तो सोचा सबसे पहले बिस्तर को है ना एक बार सेक कर लूँ ताकि बच्चे एसी में खेल ले और बाहर ठंडी हवा चल रही है। तो सोनू वैसे भी है ना वहाँ नहीं जा पाएगा, वहाँ जाएगा ना बाहर तो फिर उसे और ज़्यादा कोल्ड हो जाएगा। और हमारे यहाँ पे ठंड पड़ रही है, मुझे कंबल की भी ज़रूरत थी, लेकिन ना कंबल में इसलिए नहीं निकाल पाई क्योंकि आने के बाद में से मुझे टाइम ही नहीं मिल पा रहा है। लेकिन एक दो दिन में निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इतना ज़्यादा ठंड के अंदर अगर बच्चे इस तरह से रहेंगे ना तो फिर और ज़्यादा परेशानी हो जाएगी, यानी बीमार और पड़ जाएँगे। और ये जो हल्के कंबल है ना, इससे मुझे खुद को ही सर्दी लग रही थी, इससे कुछ ही नहीं होता है, क्योंकि अब ठंडा पड़ चुका है बहुत बुरी तरह। क्या कर सकते हैं दोस्तों, सारे काम जब इंसान खुद से करते हैं ना तो फिर इस तरह से हर काम में टाइम लग ही जाता है और करने के लिए कुछ भी नहीं है। किसके पास जाऊँ, किससे भीख मांगूँ, और भीख मांगने से भी है ना लोग भीख नहीं देते, लात देते हैं। और लात खा खा के खा खा के थक चुकी हूँ, लेकिन लोगों को लात देना बंद नहीं होती है। घर पे आई नहीं उससे पहले तो घर पे पड़ोस की एक लेडीज़ आई, लेडीज़ आके मुझे कहती है कि तुम्हारा घर इतना गंदा है, तुम इन सबको साफ़ क्यों नहीं करती हो? तो मैंने उन्हें कुछ ही नहीं बोला। अब घर में कोई भी इंसान आते हैं ना, स्वाभाविक से बात है, आप उसे यही बोलोगे बैठो आंटी जी, और अगर वो बैठ जाती है तो इस तरह से बातें करती है, तो उनको क्या जवाब दोगे? मैं ये मानती हूँ कि अगर हर किसी को जवाब देंगे ना तो फिर वो भी गलत ही होता है, क्योंकि एक इंसान अकेले रहते हैं तो लोग यही चाहते हैं कि है ना उसको किसी भी तरह से टॉर्चर किया जाए, उसको ऐसा कुछ बोले ताकि वो गुस्से में कुछ ना कुछ ज़रूर बोले। तो मैं ये सब चीज़ों को है ना पहले तो नहीं समझती थी, अब समझने लगी हूँ। जब से आदमी छोड़ के गया है ना, मुझे बहुत कुछ सिखा दिया उस बंदे ने। खैर शुक्रिया कहूँ कि क्या कहूँ, समझ में तो नहीं आता है। पर उस औरत ने बोला तुम्हारे घर बहुत गंदा रहता है, तो उन्हें क्या ही जवाब दूँ कि मेरा घर क्यों गंदा रहता है। मुझे पता है हॉस्पिटल में चौबीस घंटा रात दिन मैं किस तरह से पीसी हूँ, मैं किस तरह से पीस रही हूँ, मैं अपना ज़िंदगी किस तरीके से काट रही हूँ, वो सिर्फ एकमात्र परमात्मा जानता है। चौबीस घंटा टेंशन की वजह से नींद नहीं आती है, रात को साढ़े तीन चार बज जाता है मुझे सोने में। सुबह मुझे कभी छः तो बज ही जाता है, क्योंकि छः बजे पानी आता है, आप सभी को पता है, लेकिन हर जगह अलग अलग आता है। मेरी यहाँ पे सुबह छः बजे पानी आता है, तो मुझे सुबह छः बजे उठना ही पड़ता है पानी भरने के लिए। पानी भरने के बाद में कई बार मैं सो जाती हूँ, कई बार अगर छोटू उठ जाता है तो फिर मैं दोबारा से नहीं सो पाती हूँ, और जिस दिन दोबारा नहीं सो पाती हूँ ना, उस दिन मुझे बहुत ज़्यादा थकान होती है और चक्कर भी आते हैं। दोपहर को रेस्ट वैसे नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे सोते नहीं हैं। और अभी तो सोनू का ट्यूशन छूटा हुआ है, तो मैं सोच रही हूँ दो चार दिन उसे और रेस्ट करा लूँ अच्छी तरह से, ताकि ना उसके शरीर में जो भी थकान कमजोरी वगैरह है, अभी अभी ग्लूकोज वगैरह चढ़ा के आया है ना, थोड़ा सा उसे और रिलीफ मिल जाए। लेकिन मेरे बच्चों की पढ़ाई की जो लाइफ है ना वो पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है।
उसकी एज की बच्चों को जितना आता है ना, उसे कुछ भी नहीं आता है। मुझे बहुत ज़्यादा दुख है, अफसोस है इस बात के लिए, लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर पा रही हूँ। और जिनको इसका लाइफ ख़राब करना था, कर दिया। और जो दूसरे के बच्चा है, वो इंसान उसको सींच रहा है, उसको प्यार कर रहा है, कर लेने दो, जो मेरा नसीब में है वही है। शायद सोनू का भी किस्मत ख़राब है, नहीं तो कोई इंसान इतना ज़्यादा टॉर्चर बाप होके कैसे कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे हो गया बच्चों की खेलने का तैयारी, यानी जो है बच्चों का प्लेग्राउंड बिल्कुल ही तैयार है। अब वो लोग आएंगे और खेल लेंगे। तो इतने से जगह में आसानी से है ना दोनों बच्चे खेल लेते हैं। बस ये है बिस्तर, मुझे इतना सा टाइम मिला सही करने के लिए। जैसे मैं उतरूंगी ना तो वो लोग आ जाएंगे वापस से। ये बिस्तर है ना इतना ज़्यादा कचूमर हो जाएगा जितना कि शायद कोई कूड़ेदान में भी नहीं होता हो। मुझे ये तो नहीं पता मेरे आदमी मुझसे चाहता क्या है। बस सबसे बड़ी मजबूरी मेरी यही है, मैं जयपुर को छोड़ नहीं पा रही हूँ, क्योंकि बंगाल में अगर रहूँगी ना, अकेले औरत रहना संभव नहीं है। वहाँ का जो नियम है, मैं किसी भी देश के बारे में या कहीं के भी बारे में नहीं बोलना चाहती हूँ। आप लोग जानते हैं सोशल मीडिया का क्या मतलब है। आप जो भी लोग यूट्यूब पर काम करते हैं या फिर वीडियोज़ वगैरह देखते हैं ना, ज़्यादा दिन हो गया है, उनको अंदाज़ा है कि कौन सी बात बोलने से या फिर कितना ज़्यादा, जितना सही है ना सोशल मीडिया, उतना ही ख़राब है। तो कुछ कुछ ऐसे बातें हैं नहीं बोलना ही सही है। तो मैं बंगाल में नहीं जाना चाहती हूँ। कई सारे ऐसे वजह है जो मैं यहाँ नहीं उच्चारण करना चाहती हूँ। और रही बात जयपुर की, तो मैं यहाँ इसलिए रहती हूँ, यहाँ का लोग चाहे जैसे भी हो, थोड़ा बहुत मतलब सेफ्टी से रह पाते हैं इंसान। अगर यही चीज़ मैं बंगाल में होती ना तो अब तक पता नहीं मेरे साथ दुर्घटना हो चुका होता, क्योंकि बंगाल में मेरे पापा ख़त्म हो चुका है, मेरा भाई वगैरह कोई है ही नहीं, दो छोटा सौतेला भाई है, तो उससे कोई मतलब नहीं है। आज के ज़माने में जब मेरी खुद की माँ के पेट की जो मेरा बहन है वो ही साथ नहीं देती, वो मेरे साथ गद्दारी करके बैठ चुकी है, मेरी माँ मेरे साथ कुछ ऐसी घटनाएं कर चुकी है, तो जब वो सभी को पता है गांव वालों को कि भाई इसके साथ ऐसा उनके अपनों ने किया है, तो फिर और भी लोग है ना हावी हो जाती हैं। और जब पता लगता है कि उसका पति जो है अपनी कास्ट से अलग शादी किया था, उसके बावजूद थोड़े दिन रखने के बाद में उसको छोड़ दिया है, तो हर जगह एक ही चीज़ होती है कि है ना इसका पति ने तो इसका मज़े ले लिया और इसको छोड़ दिया। मुझे पता है ये बातें सुनने में बहुत ही घिनौना, बहुत ही गंदी लगती है, लेकिन वही बात बोलते हैं लोग, मुंह पर बोलते हैं, पीठ पीछे भी नहीं बोलते, मुंह पर बोलते हैं। और ये बातें मैं सुन रही हूँ, मुझे लोग मुंह पर बोलते हैं। तो अगर मैं गांव में रहूँ ना तो लड़के मुझे नहीं रहने देंगे, आप समझ सकते हैं, क्योंकि वो बोलते ना गलत काम जिनके साथ होता है उनका ना तो उम्र देखी जाती है ना उनका लिहाज किया जाता है। पाँच साल का अगर लड़की होगी तो उनके साथ में होता है, अगर साठ साल की बुजुर्ग होगी उनके साथ भी गलत होता है। जबान का तो कहना ही क्या है, अधेड़ उम्र का तो कहना ही क्या है, तो बोल के नहीं समझा सकते किसी को। और मेरी माँ इतनी बूढ़ी हो चुकी है, और अगर बूढ़ी नहीं भी होती ना तो भी मेरे माँ का होना ना होना से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर मैं उनका वीडियो पहले आप लोगों को बता देती ना तो आप लोग यकीन करते। अफसोस इस बात का है वो इस एज का हो चुकी है ना, अब मेरा मन है ना गवाही नहीं देता कि उनका मैं कोई भी वीडियो बना के आप लोगों के सामने पेश करूं।
उससे मुझे ऐसा लगता है कि मैं ही गलत करूँगी, क्योंकि उम्र का भी एक लिहाज करना चाहिए। बस मैं वही करने की कोशिश करती हूँ। बाकी जो भी कुछ बातें हैं ना, वो हकीकत है। आप लोगों के सामने की बात है, मैं अकेली रहती हूँ, कभी कोई नहीं आके मेरे पास रहता है। मेरी लड़की ख़त्म हो गई थी, मेरी सिस्टर ने एक दिन फ़ोन तक नहीं किया था, तो मेरा मन बहुत ज़्यादा दुखी है बहुत सारी चीज़ों से। और यहाँ पे मेरा आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्थिति ख़राब है। मेरा ये मकान रजिस्टर भी नहीं है, अगर रजिस्टर कराने जाऊँ सात से आठ लाख रुपए की ज़रूरत है, उतना पैसा कहाँ से लाऊं जब बच्चे के इलाज कराने से फुर्सत नहीं है। तो
मैं आप लोगों को एक दो दिन के अंदर है ना एक ऑडियो शेयर करूँगी, आप लोग सुनना खुद से और खुद से डिसाइड करना कि मेरे आदमी चाहता क्या है मुझसे। वो इंसान एक बार तो अगर आप पिछले ऑडियो सुने होंगे तो केस वापस लेने के लिए बहुत कुछ परेशानी कर रहा था, और अब वो परेशान कर रहा है कि उसका बच्चा मेरी वजह से बीमार पड़ रहा है और हाथ उठाने तक का बात कर रहा है, वो भी फ़ोन के अंदर कि कान पट्टी पर लगाऊंगा और भी बहुत कुछ ऐसे बातें हैं। तो मुझे समझ में नहीं आता वो बेटे के लिए इतना परेशान क्यों हो रहा है। बेटे के लिए परेशान कुछ ही नहीं हो रहा है, जबकि उसने बोल दिया कि ये ना ए, बेटे को तू किसी को और को दे दे। और अगर इस बातों को कुछ लोगों का यकीन नहीं होगा ना तो वो मेरा पॉपुलर वीडियो में जाके देख सकते हैं, उसमें उन्होंने क्लियर तरीके से बोला हुआ है कि मेरे को नहीं चाहिए कोई बच्चा उच्चा दे दे, जिसका बच्चा नहीं है उसको दे दे। तो वो इंसान आज बेटे के लिए इतना ज़्यादा परेशान क्यों हो रहा है? मैंने उसे बोला ठीक है तुम्हें बेटे से मिलना है तो दवाई जो है लेके आओ, एक दवाई लेके आओ, ज़्यादा नहीं। और एक दवाई लाने में पाँच सौ रुपये की ज़रूरत है, क्योंकि सोनू का जो दवाई है ना वो पाँच सौ रुपये का आ रही है एक दवाई, क्योंकि उसे अस्थमा का अटैक आ चुका है ना, तो इस वजह से। तो कहते हुए ना मेरे कलेजा कब जाता है, सच कहते हुए ना रोना आ जाता है भगवान कसम। जब बच्चे के बारे में बात उठती है ना, बच्चे की तकलीफ़ें हैं ना मेरे आंखों के सामने आ जाती है। और जब इस तरह की आंखों की तकलीफ़ें सामने आ जाती है ना बच्चों का आंखों के सामने, तो कलेजा हर किसी का कब जाता होगा, क्योंकि एक अकेली औरत और चारों तरफ से परेशानी परेशानी, आप घर की परेशानी जो पैसों की है उसका तो झेल ही रहा है, ऊपर से दुनियादारी की परेशानी, ऊपर से पति फ़ोन करके परेशान करता है, छोड़ के जा चुका है, वो इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि ये ना मैंने उसे छोड़ दिया है और छोड़े हुए मुझे दो तीन साल से ज़्यादा ही हो गया है, तो मैं अगर उस पर ऑर्डर चलाऊंगा तो वो ऑर्डर चलेगी क्या? लेकिन उस बंदे को इतनी सी बात क्यों नहीं समझ में आ रही है भेजे में कि मैं उस पर ऑर्डर नहीं चला सकता और मेरा कोई हक भी नहीं बनता। जब मैं ना तो रोटी देता हूँ, ना कपड़ा देता हूँ, ना कुछ भी देता हूँ, तो फिर फ़ोन करके इस तरह से बोलने का कोई मतलब ही नहीं है। मैं ही परेशान होऊंगा, क्यों तो उसको इस तरह से धमकियाँ दूँ, क्यों तो उसको इस तरह से मेंटली टॉर्चर करूँ। अगर वो बच्चे को पाल रही है तो फिर पाल लेने दो, चाहे कैसे भी पाल रही है, चाहे रूखी खाए चाहे सूखी खाए, लेकिन उस बंदे को तो बस एक ही चीज़ का मतलब है कि तू मेरे बच्चे को बीमार कर रही है तो उसको खाना नहीं देती, तो उसको पानी नहीं देती, तो उसको सोने नहीं देती। शिकायत ही शिकायतें रोज़ाना फ़ोन करेंगे, वो एक ही बात बोलेंगे। मैं पता है फ़ोन को ब्लॉक क्यों नहीं करती हूँ, क्योंकि मेरी आदत नहीं है। अगर कोई दुश्मन भी होता है ना तो मैं उनका भी फ़ोन ब्लॉक नहीं करती हूँ। मुझे ऐसा लगता है मेरे सीने में ब्लॉक हो गया।
और बताइए, मैं उस इंसान को कैसे ब्लॉक करूँ कि जो इंसान पंद्रह सोलह साल तक मेरे साथ रह के गए और मैं उस इंसान के साथ कैसे नफ़रत करूँ? नफ़रत तो मैं करती हूँ, लेकिन नफ़रत करने के तरीका अलग है। नफ़रत जो है, नफ़रत करने के तरीका बदल चुका है। बाकी है तो मतलब मेरे बच्चों के बाप ही ना तो मैं उस इंसान से कैसे मतलब क्या कर सकती हूँ? मैं उस इंसान से प्यार नहीं करती हूँ, लेकिन उस इंसान के साथ मेरा जो प्यार का तरीका है वो फ़िलहाल अलग है और हमेशा शायद अब आगे की लाइन में अलग ही रहेगा। कभी मैं उनसे प्यार करती थी पति की हैसियत से, लेकिन आज अगर मैं वो इंसान बोलता है मैं तकलीफ़ में हूँ तो मेरा प्यार कुछ अलग होता है। जैसा कि कोई पड़ोस में इंसान अगर परेशानी में हो, हम करते हैं ना मदद वगैरह तो वैसा है। बाकी वैसे वाला प्यार नहीं रहता, किसी का भी नहीं रहता। अगर पति पत्नी इतने सालों तक दूर रहते हैं और बच्चे इतना परेशान होते हो, एक औरत इतना ज़्यादा भागदौड़ी करते हो ना तो इंसान का जख्म नहीं भी होना तो फिर जख्म लग जाती है और उस जख्म पर मलहम लगाने से भी नहीं होता, घाव नहीं भरता है भाई, नहीं भरता है। और ऐसी कंडीशन में अगर वो इंसान फ़ोन करके इस तरह से मेंटली टॉर्चर करे और आपको कहीं से भी जो लीगल हेल्प वगैरह होता है वो नहीं मिले तो उस औरत का क्या हाल होती है ना, वो सिर्फ़ वही जानता है। और मैं ऑडियो आप लोगों को ज़रूर शेयर करूँगी। और फ़िलहाल तो मुझे है ना ऑडियो को एडिट करना पड़ेगा, उसके बाद में डालना पड़ेगा। और दूसरी फ़ोन में क्या है मेरा टूटा हुआ है तो बहुत सारी कंडीशन है, उसके बाद में डालूँगी। और उस इंसान है मैं हमेशा बोल चुकी हूँ कि है ना, मैं आपकी और कोई बात नहीं मानोगे, आप मुझे ऑर्डर मत दो, मैं नहीं सुनूँगी। वो इंसान सुनने को तैयार नहीं है, पता नहीं क्यों फ़ोन करता है। आजकल मैं तो फ़ोन करती नहीं हूँ, क्योंकि उस इंसान को फ़ोन करके आप क्या कर लोगे? जो इंसान छोड़ के जा चुका है उसे फ़ोन करके खुद की तकलीफ़ बढ़ाना है। इस बात को मैंने सोच लिया है और मेरे दिल से भी मैंने उसे निकाल दिया है, उसको जहाँ जाना है जो करना है करे, लेकिन इस तरह से फ़ोन करके टॉर्चर करता रहता है। आप पुलिस वालों से क्या बोलोगे, मतलब क्या बोल लेंगे, समझ में नहीं आता। और बोलने से वो लोग हेल्प करेंगे तो क्या हेल्प करेंगे? अगर अंदर करेंगे तो चौबीस घंटे के लिए अंदर करेंगे, उसके बाद में आप सबको पता है क्या होता है। और तभी अंदर करता है, उसका भी कई सारे प्रोसेस है, फिर मैं यहाँ पे बोलना नहीं चाहती। तो दोस्तों बच्चे अब तक बाहर ही बैठे थे, सारा काम मेरा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है और बाकी बचे कुचे जो काम है वो मैं बाद में करूँगी। मेरी भी तबीयत है ना ऐसे थोड़ा थोड़ा फीवर फीवर सा हो रहा है और उस जानवर ने मुझे इस तरह से मारा था, आ, मतलब आज से कई साल पहले मारा था मेरे कानों में, और मेरे कानों में आज दिन तक दर्द होता है, मेरे कान पट्टी ठंड में फूल जाती है, कानों की जो जबड़े के पास में जो हड्डी है ना जॉइंट का, बहुत बुरी तरह से फूल जाता है। दर्द की वजह से ना मैं कई बार कराती रहती हूँ, लेकिन क्या कर सकते हैं, जिस इंसान को किसी को अगर पूरी तरह से तोड़ना हो ना तो वो तोड़ने के बाद ही जाता है, पहले नहीं जाता है ज़िंदगी से।